नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Saurabh Electric Board में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, देखिए ये आपका पूरा एक स्विच बोर्ड है। इसमें ये देखिए आपका पंखे का ये कनेक्शन है रेगुलेटर का। ये देखिए रेगुलेटर आपका पंखे के ये तार में कनेक्शन है, जो आपका ये tape लगा, ये tape यहाँ से कभी भी जल जाता है। अगर इस तरीके से बोर्ड के अंदर वायर होता है तो ये इसमें चपक जाता है और ये आपका बोर्ड जल जाता है। इसलिए आज हम क्या करेंगे, आपको एक ट्रिक बताते हैं, धांसू ट्रिक, जिसमें इस tape को हम हटा देंगे और tape का काम ही ख़त्म हो जाएगा। इसको हम डायरेक्ट इस तरीके से जोड़ेंगे कि आपके बोर्ड में tape का काम ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए इसको हमने, ये जो आपका tape लगा था इसको हमने इस तरीके से इसको हमने खोल लिया। खोलने के बाद ये भी वायर को हम निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये रेगुलेटर के दो वायर हैं, इसमें ना कोई प्लस होता ना कोई माइनस होता। और ये आपका पंखे का वायर, ये आपका पंखे का वायर है। इन दोनों वायर को इसको हम या तो पंखे इसमें लगा लें या तो इसको इसमें लगा दें, इसमें कोई ज़रूरत नहीं कि ना ये प्लस ना ये माइनस। बहुत से दोस्तों ने, हमारे भाइयों ने हमारे कमेंट किया था कि सर हमको ये जानकारी नहीं कि कौन सा प्लस है कौन सा माइनस, तो उनको ये हम बताना चाहते हैं कि इसमें कोई प्लस माइनस नहीं होता। ऐसे ही कंडेंसर में भी कोई प्लस माइनस नहीं होता। देखिए जैसे ये आपका कंडेंसर, ये आपका फ़ैन का ही कंडेंसर, इसमें भी कोई प्लस माइनस नहीं होता है। कोई भी वायर हम ये वाला या ये वाला आराम से यूज कर सकते हैं। वैसे ही आपके ये पंखे के रेगुलेटर में कोई भी प्लस माइनस वायर नहीं होता। चलिए दोस्तों आपको हम बताते हैं कि इसका हम tape को बिल्कुल रिमूव कर देंगे बोर्ड से, तो किस तरीके से कनेक्शन करेंगे जो आपके स्विच बोर्ड में कोई भी tape का कनेक्शन ना हो। ये देखिए ये आपका जंपर पड़ा, इस स्विच से आपका ये रेगुलेटर का कनेक्शन था, तो इसको हम इस तरीके से निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसको हम ऐसे करके यहाँ पर मोड़ देंगे और आप इसको कटर से काट भी सकते हैं और इस स्विच को हम खोल लेते हैं। देखिए ये दो वायर आपके रेगुलेटर के हैं, एक वायर को हम इसके नीचे वाले में यहाँ पर देखिए लगा देते हैं, जैसे कि हमने इसमें लगा दिया। ये देखिए एक वायर को हम यहाँ पर लगा देते हैं, ये देखिए हमने इसमें लगा दिया, स्विच के हमने नीचे वाले पर लगा दिया, इसको लगा दिया। और ये वाले वायर को इस स्विच के हम नीचे वाले में लगा देंगे। इसी स्विच से हमारा इस रेगुलेटर का कनेक्शन रहेगा, मतलब पंखे को हम इसी स्विच से चालू बंद करेंगे। तो इसके हम ये नीचे वाले पर इस पर देखिए हमने इसको भी लगा दिया, ये देखिए हमने इस पर लगा दिया। और ये आपका पंखे वाला तार जो हम स्विच के ऊपर वाले में लगाएंगे, ये देखिए हमने स्विच के ऊपर वाले में लगा दिया। अब आप ये देखिए आपका कनेक्शन बिल्कुल सही हो गया। जैसा आपका पहले पंखा चालू होता था, इस बटन से चालू होता था, इस बटन से चालू होता था, अभी भी उसी बटन से चालू होगा। अब आपका इस बोर्ड में लाभ ये होगा कि जैसे अब इसमें स्पार्किंग नहीं होगी, tape का काम खत्म हो गया। tape जहाँ पर भी दोस्तों लगता है वहाँ पर स्पार्क या बोर्ड जलने की संभावना अधिक रहती है। इसलिए दोस्तों इसी तरीके से आप कनेक्शन करें रेगुलेटर का। चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप वीडियो को देखते रहें, वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।
दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप वीडियो को देखते रहें और लाइट से संबंधित जानकारी को सीखते रहें।